नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, हिंद महासागर में चीन की बढ़ती दिलचस्पी को लेकर भारत अपनी नौसैनिक ताकत लगातार बढ़ा रहा है और 5 सितंबर को भारत के दूसरे विमान वाहक पोत यानी कि आईएनएस विक्रांत को आधिकारिक तौर पर कमीशन किया जाएगा। और इसी बीच स्पेन ने भारत को अपनी s 80 plus पनडुब्बी का ऑफर दिया है और इस पेशकश को भारत के सामने लेकर आएंगे स्पेन के प्रधानमंत्री, जो जल्द ही नई दिल्ली आ रहे हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम s 80 plus पनडुब्बी की खासियतों के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि चीन की हिंद महासागर में बढ़ती नौसैनिक ताकत को लेकर भारत काफ़ी ज़्यादा सतर्क है और यही कारण है कि भारतीय नौसेना ने भी हिंद महासागर, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में अपनी रणनीतिक उपस्थिति को बढ़ा दिया है। और अगले महीने 5 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में भारतीय नौसेना के दूसरे विमानवाहक पोत आईएनएस विक्रांत को कमीशन किया जाएगा। और इसी बीच स्पेन ने भारत को अपने s 80 plus पनडुब्बी का ऑफर दिया है और स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज भारत के रक्षा सहयोग को बढ़ाने में और अपनी पनडुब्बी का ऑफर देने इस साल खुद नई दिल्ली की यात्रा करने वाले हैं। और वे भारत के प्रोजेक्ट 75 आई के तहत बनाई जाने वाली पनडुब्बी के लिए s 80 plus class का ऑफर देंगे और स्पेन इसके लिए ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी के लिए भी तैयार है, जिसके बाद इस क्लास की पनडुब्बी का निर्माण भारत में ही किया जाएगा। और स्पेन भारत का छठवां सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है। ऐसे में स्पेन से आए प्रस्ताव को ठुकराना भी भारत के लिए मुश्किल हो सकता है। और अब बात करते हैं स्पेन की s 80 plus class पनडुब्बी की ताकत के बारे में। तो दोस्तों, s 80 plus class पनडुब्बी का निर्माण स्पेन ने किया है और इस क्लास की पनडुब्बी का डिजाइन 1990 के दशक के अंत में बनाया गया था और 2003 में इस पनडुब्बी को बनाने का पहला ऑर्डर दिया गया था, लेकिन समय और लागत बढ़ने के कारण इसकी डिज़ाइन पर सवाल खड़े होने लगे और जिसके बाद स्पेनिश इंजीनियरों ने 2010 में s 80 plus class पनडुब्बी के डिज़ाइन में कई बदलाव किए और वर्तमान में इस पनडुब्बी का निर्माण स्पेनिश नौसेना के लिए स्पेन की सरकारी कंपनी नवंतिया के कार्टाजेना शिपयार्ड में हो रहा है। और यह पनडुब्बी एयर इंडिपेंडेंट प्रपल्सन के साथ आती है, जिसका मतलब है इसे पानी के अंदर डिटेक्ट करना बहुत ही बड़ा मुश्किल भरा कार्य है। और इस क्लास की पहली पनडुब्बी s 81 का समुद्री परीक्षण इसी साल शुरू हुआ है। वहीं s 81 और s 83 और s 84 नाम की तीन पनडुब्बियों का निर्माण कार्य जारी है, जिसमें से एस एट्टी थ्री पहली ऐसी पनडुब्बी होगी जिसमें ए आई पी तकनीक को लगाया जाएगा। वहीं स्पेनिश नौसेना के लिए बनाई जा रही एस एट्टी प्लस क्लास की चार पनडुब्बियों की लागत तीन पॉइंट नौ सौ पैंतीस बिलियन यूरो बताया जा रहा है और 2020 में छपी एक रिपोर्ट में एस एट्टी प्लस क्लास की पनडुब्बी की कीमत नौ सौ छिहत्तर पॉइंट पचहत्तर मिलियन डॉलर आंकी गई थी और संभावना ये भी जताई जा रही है कि स्पेनिश नौसेना के लिए बनाई जा रही बाकी की तीन पनडुब्बियों का निर्माण कार्य 2028 तक पूरा कर लिया जाएगा। और इस पनडुब्बी का डिस्प्लेसमेंट वेट 3200 टन है, जबकि पानी के अंदर 3426 टन है और इसकी लंबाई इक्यासी पॉइंट जीरो फाइव मीटर है और बीम ग्यारह पॉइंट सिक्सटी एट मीटर है। और एस एट्टी प्लस पनडुब्बी को ताकत देने के लिए एक साफ स्टेनॉल A I P three bio ethanol engine, बारह सौ किलोवाट एक इलेक्ट्रिक मोटर, पैंतीस सौ किलोवाट और एक A I P fuel cell unit लगाई गई है। और यह पनडुब्बी पानी की सतह पर 22 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल सकती है। वहीं पानी के अंदर इसकी स्पीड बढ़कर 35 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी। एस एट्टी प्लस क्लास पनडुब्बी एक बार में 8000 किलोमीटर की रेंज में गश्त लगा सकती है। और इतना ही नहीं, यह पनडुब्बी एक बार में 30 से 55 दिनों तक पानी के अंदर भी रह सकती है। इसे समुद्र में 460 मीटर की गहराई तक टेस्ट किया गया है और इस पनडुब्बी में छः की संख्या में 533 एमएम के टारपीडो ट्यूब्स लगे हुए हैं। इसके अलावा यह पनडुब्बी हारपून और टॉमहॉक मिसाइल भी फायर कर सकती है। और इस पनडुब्बी में अत्याधुनिक इंटीग्रेटेड कॉम्बैट सिस्टम कोर लगा हुआ है। इसके जरिए सभी हथियारों और सेंसर्स को कंट्रोल किया जा सकता है और इसमें एक्टिव और पैसिव सोनार लगे हुए हैं जो समुद्र में दुश्मन की गतिविधियों पर कड़ी निगाह रख सकते हैं। एस एट्टी प्लस क्लास पनडुब्बियों को समुद्र में खतरनाक मिशन को अंजाम देने के लिए बनाया गया है और अपनी इसी डिज़ाइन के कारण इन्हें तट से दूर लंबे समय तक ऑपरेट भी किया जा सकता है। इसमें नई ए I P तकनीक लगी हुई है जो इसे पानी के अंदर अदृश्य बना देती है। अगर डीजल इलेक्ट्रिक पनडुब्बियों में एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम को लगा दिया जाए तो उसे हफ्ते में केवल एक बार ऑक्सीजन लेने की सतह पर आने की आवश्यकता होगी। ऐसे में दुश्मनों के लिए इस पनडुब्बी को डिटेक्ट करना काफ़ी मुश्किल भरा कार्य हो जाता है। अब आप लोगों का क्या कहना है स्पेन की एस एट्टी प्लस पनडुब्बी के बारे में, कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।